स्वागत है आप सभी का एसएस न्यूज में, मैं आपके साथ मुस्कान।
सत्तारूढ़ भाजपा सरकार द्वारा जारी ट्रक ड्राइवर के नए कानून हिट एंड रन के तहत देश में आक्रोश का माहौल है। हाल ही में सभा में पास किए गए इस बिल पर ट्रक ड्राइवर काफी निराश हैं। अमित शाह द्वारा बताए गए बयान के तहत यदि कोई ट्रक ड्राइवर ने एक्सीडेंट किया और घटना से फरार हो गया या फिर वहीं पर रुका रहा, ऐसे दोनों ही हालात में उसको आठ से दस लाख का जुर्माना होगा और दस साल की जेल। इसे गैर इरादतन हत्या कही जाएगी और इसका निर्णय लिया गया है। सरकार का मानना है कि इस कानून से सड़क हादसे कम होंगे, लेकिन इस कानून के खिलाफ देश भर में ट्रक ड्राइवर का आक्रोश व्यक्त हो रहा है। करीबन हर शहर में एक लाख से अधिक ट्रक ड्राइवर की हड़ताल देखने को मिल रही है। इस नए कानून को वापस लेने की मांग करते धरने पर उतर आए ट्रक ड्राइवर और हड़ताल से अब आम लोगों को भी परेशानी हो रही है। कई शहरों में पेट्रोल और डीजल की कमी हो गई है। पेट्रोल पंप के बाहर लोगों की भीड़ नजर आ रही है, जहां पर वे अपना आक्रोश सरकार के इस नए कानून के खिलाफ व्यक्त करते हुए नजर आ रहे हैं। ट्रक ड्राइवर की हड़ताल के कारण सभी तरह के सप्लाई भी ठप हो गए हैं और ख़ास तौर पर इसका असर पेट्रोल डीजल पर देखने को मिल रहा है। गुजरात, बिहार, पंजाब, हैदराबाद से लेकर कर्नाटका और अन्य बाकी शहरों में भी यही हाल है। शहर में ट्रक ड्राइवर की हड़ताल चल रही है और एक लाख से अधिक ट्रक ड्राइवर देश में हड़ताल पर उतर आए हैं। अब ट्रक ड्राइवर की मांग के तहत सरकार इस कानून को वापस लेगी या फिर जारी रहेगा यह आक्रोश, यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन इस कानून से आम लोग भी परेशानी का शिकार हो रहे हैं। सड़कों पर लोगों की भी भीड़ देखने को मिल रही है। पेट्रोल डीजल की कमी के कारण लोग काफी परेशान हो चुके हैं और लंबा चाका जाम किया गया है।
गैर इरादतन हत्या में भी मान्यवर हमने दो बदलाव किए। एक बदलाव किया है कि कोई गाड़ी चलाता है, टक्कर लग जाती है, इरादा नहीं होता है, व्यक्ति इंजर्ड हो जाता है और फिर वो व्यक्ति पुलिस थाने में फोन करता है, 108 में फोन करता है, अस्पताल में पहुंचाता है, तो तो इसका इरादा मारने का नहीं है। इसके लिए हमने कम सजा का प्रावधान किया। मगर जो टक्कर लगाता है और जो विक्टिम है उसको मरने के लिए छोड़ कर पुलिस या अस्पताल को सूचना नहीं देता है और फिर पुलिस पकड़ते लाती है, हिट एंड रन केसों में 10 साल की सजा का प्रावधान हमने किया है।